आज की ये वीडियो पाइफन प्रोग्रामिंग की है आखिरकार पाइफन में हम डेफ नाम का जो पीवर्ड है इसको क्यों बार बार यूज करते हैं अपने किताबों में रेखा होगा अगर अपने कंप्यूटर साइंस ले रखा है सीवी असी बूर से हैं तो डेफ का बड़ अब फॉंक्षन के ठीक पहले लिखा जाता है इससे जो भी पॉंक्षन जैसे सब नमबर के नाम ते एक फॉंक्षन मनाया और इसमें दो ही नमबर माइनस हो सकते हैं ऑर अगर आप टीन करना चाहते है तो c भी दे सकते हैं लेकिन फिलकी हमने दो ही दिया है ठीक है और यहा पे जो हमने फंक्षन बनाया उसी चीज़ को यहां पर लिग दिया है बाकी यहां पर रेटर्ण क्या करेगा यहां पर बता दिया गया ठीक है ना तो अब इसको आगा लिजिएगा और अब देखिए यहां पर इसका सब्डेक्शन 40 आ रहा है एक पर चेक करते है हमारा कोशें क्या था 90-50 40 आएगा clear है अगर मैं यहाँ पर change कर दूँए अगर मैं यहाँ पर change करता हूँ अगर हर बार user चाहे तो यहाँ पर change कर सकता है यहाँ 50 कर दिया और 50-60 क्या यह result print करेगा एक बड़ चेक करते हैं देखते हैं तो यह चीज जो है इसलिए लिखी जाती है कि यह बताया जा सके कि यह function किस टाइब का है function का नाम क्या है define करने के लिए इसका मतलब होता है define करना है यह keyword होता है Python ले ठीक है न